Hello friends, welcome back to my channel. और आज हम बात करेंगे मिट्टी के बर्तनों की। तो मिट्टी के बर्तन में खाना बनाने से होने वाले फ़ायदों के बारे में आज हम बात करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। तो चलिए बात करते हैं। आमतौर पर घरेल घरों में एल्युमिनियम, स्टील व नॉनस्टिक बर्तनों का यूज़ किया जाता है, लेकिन स्वास्थ्य के लिहाज से मिट्टी के बर्तनों में पकाया और खाया जाने वाला खाना बहुत ही लाभकारी होता है। एक समय था जब घरों में लोग भोजन पकाने और परोसने के लिए मिट्टी के बर्तन इस्तेमाल किया करते थे, लेकिन आगे चल चलकर वह परंपरा बस दही हांडी और मटकों तक ही सीमित रह गई। लेकिन अब यह ट्रेंड फिर से दिखाई दे रहा है, लोगों का इंटरेस्ट जो है मिट्टी के बने बर्तनों की तरफ फिर से बढ़ रहा है। ऐसा करना स्वास्थ्य के लिहाज से भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। मिट्टी में कई गुण पाए जाते हैं, अधिकांश धातुएं मिट्टी में ही पाई जाती हैं। जब हम मिट्टी के बर्तनों में खाना खाते हैं तो अनेक पोषक तत्व जैसे जिंक, मैग्नीशियम, आयरन हमारे शरीर में आते हैं। देखिए, इस समय मिट्टी के बर्तन दो तरह से बन रहे हैं। पहला तो जैसा कि कुम्हार बनाते हैं चाक पर, और दूसरा आ, मिट्टी के बर्तन अब फैक्ट्री में डाई से यानी सांचे द्वारा बनाए जा रहे हैं। दोनों तरह के मिट्टी के बर्तन मजबूत होते हैं और स्वास्थ्य के लिहाज से बहुत ही बढ़िया होते हैं। लेकिन जो कुम्हार अपने हाथों से बनाता है वो बर्तन ज़्यादा मजबूत होते हैं क्योंकि उन्हें ज़्यादा अच्छे तरीके से भट्टी में पकाया जाता है। कुम्हार एक एक बर्तनों का खास ख्याल रखते हैं। इस वजह से जो कुम्हार द्वारा हाथों से बनाए, चाक पर बनाए बर्तनों का जो है लाभ, बेनिफिट जो है वो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है ना। तो बात करते हैं, कई लोग जानकारी के अभाव में इन्हें खरीदते नहीं हैं क्योंकि इसके रख रखाव के बारे में उनको जानकारी नहीं है। उनको लगता है कि मिट्टी के बर्तन बहुत जल्दी टूट जाएंगे, है ना, अगर उसमें सब्जी लग गई तो बर्तन ख़राब हो जाएंगे। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। मिट्टी के बर्तनों को धोना बहुत ही आसान है। इसके लिए आपको कई केमिकल, कोई भी केमिकल युक्त साबुन, पाउडर, लिक्विड का इस्तेमाल नहीं करना है। आप बर्तनों को केवल गर्म पानी से भी धो सकते हैं। चिकनाई वाले बर्तन, अगर आपको लगता है ज़्यादा चिकनाई वाले बर्तन हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको एक पानी में, थोड़े से पानी में नींबू निचोड़ना है और उसे बर्तन में डाल देना है और उससे आपको बर्तन साफ़ कर लेने हैं, ठीक है ना। और आपको लगता है कि अगर बर्तन में खाना जल गया है, अगर आप बर्तन को रगड़ कर साफ़ करना चाहते हैं तो इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है। आपको क्या करना है, जो नारियल होता है उसका बाहरी छिलका होता है ना, उसको आपको लेना है, वो जूट के जैसा काम करता है, ठीक है ना, और उससे आपको बर्तन साफ़ कर लेना है। बहुत ही सुविधाजनक इस्तेमाल आप कर सकते हैं, ठीक है ना। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन तो ज़रूर आ रहा होगा कि पहले तो चूल्हा इस्तेमाल करते थे इसलिए मिट्टी के बर्तनों का इस्तेमाल होता था, लेकिन गैस पर भी क्या मिट्टी के बर्तनों को चढ़ाया जा सकता है, इस्तेमाल किया जा सकता है? तो मेरा जवाब है हाँ, बिल्कुल क्यों किया जा सकता है। आप गैस पर मिट्टी के बर्तनों में खाना बना सकते हैं। आयुर्वेद में कहा गया है कि जिस बर्तन में आप खाना पका रहे हैं वह अच्छा होना चाहिए। बस इस बात का ख्याल रखिए कि जब आप मिट्टी के बर्तन को गैस पर चढ़ाते हैं तो उसकी फ्लेम यानी आंच धीमी रखकर आपको बनाना है, यानी मीडियम फ्लेम पे आप इसको बना सकते हैं। बस तेज आंच पर नहीं रखना है, तेज आंच पर खाना नहीं बनाना चाहिए। तेज आंच पर क्या होता है, जब आप भोजन बनाते हैं तो उसकी पौष्टिकता नष्ट हो जाती है। हालांकि मिट्टी के बर्तन में खाना पकाने से सामान्य बर्तनों की अपेक्षा थोड़ा सा ज़्यादा समय लगता है, लेकिन सेहत के लिए सबसे बढ़िया मिट्टी के बर्तन ही होते हैं। कई तरह के फ़ायदेमंद रहता है मिट्टी के बर्तनों में खाना बनाना। देखिए, अगर किसी को गैस की समस्या है, आजकल आपने देखा होगा हर घर में हर दूसरे बंदे को एसिडिटी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है, अपच की समस्या है ना, डाइजेशन में प्रॉब्लम होती है। तो अगर आप इसमें मिट्टी के बर्तनों में खाना बनाते हैं तो आपको एसिडिटी तो बिल्कुल भी नहीं होने वाली है। अपच जैसी समस्या यानी खाना डाइजेस्ट नहीं होता है, ऐसी कोई भी समस्या आपको नहीं होगी। पौष्टिक पौष्टिकता के साथ साथ भोजन में जो है स्वाद बढ़ जाता है, बहुत ही अच्छा और टेस्टी खाना बनता है। आपने देखा होगा बढ़िया बढ़िया होटल्स में, बढ़िया बढ़िया रेस्टोरेंट्स में जो बिरयानी बनाई जाती है, बढ़िया बढ़िया दम चीज़ें बनाई जाती है, वो मिट्टी के बर्तनों में ही बनाई जाती है, क्योंकि उससे जो टेस्ट आता है ना खाने में वो गजब का होता है। और देखिए यहाँ पर कब्ज की समस्या है, अगर किसी को बहुत ज़्यादा कब्ज रहती है या उससे भी देखिए मिट्टी के बर्तनों में अगर आप खाना बना रहे हैं तो कॉन्स्टिपेशन की समस्या आपको ज़िंदगी में कभी नहीं होने की। क्योंकि क्या होता है ना, जब भी हम खाना बनाते हैं एल्युमिनियम में या कुकर में, कभी भी इन बर्तनों में खाना बनाते हैं तो क्या होता है, खाना गलता है, पकता नहीं है। आप तुरंत क्या करते हैं, पाँच मिनट के अंदर आपकी दाल बनकर तैयार हो जाती है, पाँच मिनट के अंदर ये आलू पककर तैयार हो जाते हैं। तो क्या आपको लगता है कि खाना ठीक से पका होगा? बिल्कुल भी नहीं पकता। उस समय खाना सिर्फ और सिर्फ गलता है, पकता नहीं है, ठीक है ना। तो इससे क्या होता है, पेट की बहुत सारी समस्या आ जाती हैं। बेढंगा खाने से पेट में बहुत सारे रोग लग जाते हैं, क्योंकि मार्केट में मिलने वाले बहुत सुंदर सुंदर एल्युमिनियम के नॉन स्टिकी बर्तनों में खाना बनाने से क्या होता है, भोजन की पौष्टिकता नष्ट हो जाती है। हालांकि मिट्टी के बर्तन में खाना पकाने में सामान्य बर्तनों की अपेक्षा थोड़ा सा ज़्यादा समय लगता है, लेकिन सेहत के लिए सबसे बढ़िया मिट्टी के बर्तन ही होते हैं। बहुत ही उत्तम और पवित्र बर्तन होते हैं मिट्टी के बर्तन। जो भी भोजन मिट्टी के बर्तन में बनता है उसका पीएच वैल्यू मेंटेन रहता है, इससे कई बीमारियों से हमारा बचाव होता है। देखिए, मिट्टी के जो बर्तन होते हैं उनको यूज़ करने से पहले थोड़ी सी ध्यान देने वाली बातें हैं, वो जो मैं आपको बता देती हूँ।
जो बर्तन कुकिंग के लिए इस्तेमाल होने वाले हैं उन्हें पहली बार अगर आप यूज़ करने वाले हैं तो आपको क्या करना है, उन्हें ओवरनाइट भिगो कर रखना है, ठीक है ना। लगभग लगभग आपको 12 घंटे तक उनको पानी में भिगो कर रखना है। बर्तन अगर ज़्यादा बड़े हैं तो आपको बर्तन के अंदर पानी डालकर और बाहर ऐसा कोई बर्तन लेना है जिससे वो बर्तन डिप हो जाए। अगर डिप नहीं हो रहा है तो नीचे का जो तला होता है वो पानी में रहे और बर्तन के अंदर आपको ओवरनाइट पानी डाल कर रखना है, ठीक है। जैसे अब कटोरी हो गई, प्लेट हो गई, गिलास हो गए, चम्मच हो गए और कढ़ाई हो गई, ये हमारे घर में भगोने वगैरह होते हैं, उनमें पानी डालकर बर्तनों को डिप करके रख दें ओवरनाइट और नेक्स्ट डे आप उनको यूज़ कर सकते हैं जब वो अच्छे तरीके से सूख जाएं। और आपको जब भी बर्तन साफ़ करने हैं तो आपको क्या करना है, एक कॉटन का कपड़ा लेना है। पहले जब पानी से आप बर्तनों को निकालते हैं तो कॉटन के कपड़े से साफ़ करना है, उनको हवा में या धूप में सुखाने के लिए रख देना है थोड़ी देर के लिए, जिससे कि वो साफ़ हो जाए। उसके बाद जब आप खाना बनाने जाते हैं, मान लीजिए कढ़ाई ले लीजिए, कढ़ाई में खाना बनाने जाते हैं, आपको दाल में तड़का लगाना है सबसे पहले कढ़ाई में, तो आपको गैस पर जब भी आप कढ़ाई चढ़ाने जा रहे हैं तो उसके अंदर आपको थोड़ा सा तेल डालना है जितना कि आपको तड़के के लिए चाहिए। उसके बाद आपको धीमी आंच पर गैस पर उसको पहली बार रखना है। और नेक्स्ट टाइम आप कभी भी यूज़ करते हैं तो खाली बर्तन आपको गैस पे नहीं रखना है, उसमें पानी, तेल जो भी आप चीज़ डालना चाहते हैं वो डालकर आपको तब उसको गैस पे रखना है। और मीडियम फ्लेम पर आप कोई भी खाना बना सकते हैं और बढ़िया खाने का लुत्फ़ उठा सकते हैं। पौष्टिक से भरा हुआ ये खाना होता है, थोड़ा सा टाइम ज़्यादा ज़रूर लगता है, लेकिन आप आजकल फूड चैनल्स पर देखिए जाकर, तांबे के, पीतल के और मिट्टी के बर्तनों में ही खाना बनाना स्टार्ट कर दिया है उन लोगों ने। तो हम क्यों ना करें, हमें भी अपनी सेहत का ख्याल रखना है, हमें भी स्वस्थ रहना है। तो फ्रेंड्स आप ज़रूर मिट्टी के बर्तन लेके आइए, चाहे दूध गर्म करने के लिए, चाहे तड़का लगाने के लिए, चाहे कुकर में कुकर लेके आइए। देखिए मार्केट में इतने सुंदर सुंदर कुम्हारों कुम्हार ने इतने सुंदर सुंदर मिट्टी के बर्तन हम लोगों के लिए डिज़ाइन करे हैं, बनाए हैं। और देखिए आप सभी जानते हैं कि हम लोगों को सहयोग करना चाहिए अपने कुम्हार भाइयों को, उनके बिजनेस को बढ़ाने में। तो फ्रेंड्स ज़रूर घर में मिट्टी के बर्तन लेके आइए और परिवार के स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स अगर आपको भी मिट्टी के बर्तन चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में कंटेक्ट नंबर दिया हुआ है, Mitti arts का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप जो है मिट्टी के बर्तन खरीद सकते हैं। बहुत ही बढ़िया प्राइस पर और बहुत ही किफ़ायती रेट पर आपको मिट्टी के बर्तन मिलेंगे और बहुत ही स्वच्छ और साफ़ तरीके से बने हुए मिट्टी के बर्तन आप वहाँ से ले सकते हैं। कंटेक्ट नंबर भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब और फॉरवर्ड करना तो बिल्कुल नहीं भूलेगा। Okay, bye bye, take care, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ।